नमस्कार बच्चों, आज की इस कक्षा में हम पढ़ेंगे व्याकरण। व्याकरण पढ़ने के लिए सबसे पहले तो यह जानना आवश्यक है कि व्याकरण होता क्या है, व्याकरण किसे कहते हैं। ठीक है, तो शुरुआत इसी से करते हैं। व्याकरण किसे कहते हैं? ओके, किसी भी भाषा का सही और शुद्ध प्रयोग करने के लिए हमें कुछ नियमों का पालन करना पड़ता है कि किसी भी भाषा को हमें किस प्रकार से बोलना है, लिखना है, यह जानने के लिए हमें कुछ नियमों को पालन करने की आवश्यकता होती है, हमें करने पड़ते हैं। और जिस शास्त्र द्वारा या जो हमें इन नियमों का बोध कराता है, ज्ञान कराता है, वही व्याकरण कहलाता है। कहने का तात्पर्य यह है कि व्याकरण वह शास्त्र है जिसके द्वारा किसी भी भाषा के शुद्ध रूप का ज्ञान होता है, जिसके द्वारा किसी भी भाषा के शुद्ध रूप का ज्ञान होता है। अब बात उठी कि हमने आज क्या पढ़ना था? व्याकरण। हमने जाना व्याकरण क्या है कि जिससे किसी भी भाषा के शुद्ध रूप का पता चले। अब भाषा के शुद्ध रूप का पता चले, इससे पहले जानना आवश्यक है भाषा क्या होती है, जिसके शुद्ध रूप को हमें जानना पड़ेगा। भाषा, जी हाँ, हम सामाजिक प्राणी हैं। जानवर को भी आप लोगों ने बोलते हुए देखा होगा। विभिन्न ध्वनियाँ, विभिन्न चिन्ह, विभिन्न संकेतों द्वारा हम अपनी बात को स्पष्ट करते हैं। जैसे आपके सामने ये जो चित्र बने हुए हैं, इसमें ये टीचर है जो बच्चों को पढ़ा रही है, है ना, ये डॉक्टर है, नर्स, और ये ट्रैफिक पुलिस। कि इन चित्रों में जो टीचर है, शिक्षिका है, अपने बच्चों को चुप करने का इशारा कर रही है। नर्स मुंह पर उंगली रखकर शांत रहने का इशारा कर रही है। तो जो ट्रैफिक पुलिस है वो इशारा कर रहा है कि किसी भी वाहन को किस तरफ़ जाना है। इस प्रकार से ये अपने भाव प्रकट कर रहे हैं। लेकिन इन भावों को प्रकट करना भाषा नहीं कहा जा सकता। भाषा शब्द संस्कृत की भाष धातु से बना है, जिसका अर्थ है बोलना। अतः भाषा में मुख्यतः बोलकर अपने विचारों को प्रकट किया जाता है। अर्थात हम बोलकर अपने विचारों को प्रकट करते हैं तो वह भाषा बनती है। जहाँ तक भावों और विचारों को प्रकट करने की बात है तो बोलकर या लिखकर दोनों तरह से, दोनों तरह से हम अपने भावों को व्यक्त कर सकते हैं। हाँ तो हम यही कह रहे हैं कि भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य अपने भावों तथा विचारों को बोलकर तथा लिखकर दूसरों तक पहुंचाता है, दूसरों के भावों तथा विचारों को समझता है। अब हम बात करते हैं भाषा के रूपों की। भाषा के रूप कितने हैं, कितने तरह से हम कह सकते हैं कि ये भाषा है, कितने प्रकार हैं भाषा के। तो भाषा के मुख्य रूप से दो प्रकार माने गए हैं, एक मौखिक भाषा और दूसरी लिखित भाषा। मौखिक भाषा और लिखित भाषा। मौखिक भाषा मौखिक भाषा के लिए जब मनुष्य बोलकर अपने विचारों को प्रकट करता है, जैसे हम बोल रहे हैं, जैसे मैं बोल रही हूँ अभी, अपने विचारों को प्रकट करता है, जैसे एक समाचार वाचक द्वारा समाचार बोलना, नेता द्वारा भाषण देना, सब्जी वाले का आवाज़ लगाना, उस कहने का तात्पर्य यह है कि समाचार बोलना, भाषण देना और सब्जी वाले का आवाज़ लगाना, ये सभी जगह पर मौखिक भाषा के उदाहरण हैं। यहाँ पर मौखिक भाषा का प्रयोग किया जा रहा है। और संक्षेप में अगर मैं तुम्हें बताऊँ तो मौखिक भाषा का अर्थ है बोलकर अपने विचारों को व्यक्त करना, बोलकर अपने विचारों को व्यक्त करना। जैसे कि इस चित्र में हम देख सकते हैं ऊपर कि यह टीवी पर जो समाचार वाचक है, नेता है, सब्जी वाला है, जो उदाहरण मैंने अभी आपको दिए। ओके, आ, आगे बढ़ते हैं कि लिखित भाषा की तरफ। लिखित भाषा क्या होती है कि संपादक अपने विचार समाचार पत्र के माध्यम से लोगों तक पहुंचाता है। अध्यापिका श्याम पट पर लिखती है। ये जो उदाहरण है जो नीचे चित्र में भी दिखाई दिए दे रहे हैं आपको, ये हमें लिखित सामग्री उपलब्ध करा रहे हैं, हमें लिखित जानकारी भी मिल रही है। इसलिए हम कह सकते हैं कि यह है लिखित भाषा और यह भाषा का लिखित रूप है। भाषा के इस रूप को अगर हम समझते हैं तो इन बातों को हम अधिक समय तक सुरक्षित रख सकते हैं और इसको पढ़कर जो है हम आत्मसात कर सकते हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि जब भावों को लिखकर प्रकट किया जाता है तो उसे लिखित भाषा कहते हैं। जब भावों को, विचारों को लिखकर प्रकट करते हैं। क्लियर? अब भाषा हमने समझी कि लिखित और मौखिक दो तरह की हो गई, है ना? लेकिन बोली और भाषा में क्या अंतर है? बोली भाषा का अल्प विकसित और क्षेत्रीय रूप है, यानी क्षेत्र विशेष में जहाँ हम रहते हैं वहाँ का अल्प विकसित रूप, किसी क्षेत्र विशेष में प्रयोग की जाने वाली मौखिक भाषा बोली कहलाती है। ध्यान से समझेंगे इस चीज़ को कि किसी क्षेत्र विशेष में प्रयोग की जाने वाली मौखिक भाषा बोली कहलाती है। अभी जो हम बोल रहे हैं वह मौखिक रूप के अंतर्गत आती है। इससे अगली चीज, लिपि क्या होती है? भाषा का लिखित रूप कब बनता है? जब उसके लिए कुछ विशेष चिन्ह होते हैं जिन्हें वर्ण कहा जाता है, और इन वर्णों के द्वारा, इन चिन्हों के द्वारा हम उस भाषा को लिखते हैं। इस प्रकार मौखिक ध्वनियों को लिखित रूप में प्रकट करने के लिए निश्चित किए गए चिन्हों की व्यवस्था ही लिपि कहलाती है। अलग-अलग भाषा की अलग-अलग लिपियाँ होती हैं, और जबकि बोली को हमने मौखिक भाषा कहा है। मौखिक ध्वनियों को लिखित रूप में प्रकट करने के लिए निश्चित किए गए चिन्ह ही लिपि कहलाते हैं। जैसे हिंदी भाषा की लिपि जो है वो देवनागरी है, नेपाली, मराठी और संस्कृत भाषाओं की लिपि भी देवनागरी है, जबकि पंजाबी भाषा गुरुमुखी है और उर्दू भाषा फारसी और अंग्रेजी भाषा की लिपि रोमन कहलाती है। तो आपको समझ आया कि भाषा, लिपि, व्याकरण ये सब क्या होते हैं। एक मुख्य जानकारी यहाँ हमें होनी आवश्यक है कि हमारा संविधान और हमारे संविधान के अंतर्गत हिंदी भाषा को राजभाषा का दर्जा दिया जाता है। हिंदी भाषा को राजभाषा का दर्जा दिया जाता है और 14 सितंबर सन उन्नीस सौ उनचास को भारत के संविधान ने हिंदी को राजभाषा के रूप में घोषित किया था और जब तब से लेकर 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। इसके अतिरिक्त भारत की कुछ अन्य भाषाएँ हैं जैसे बंगला, पंजाबी पंजाबी, असमिया, मणिपुरी, नेपाली, उड़िया, तेलुगु, तमिल, कन्नड़, मलयालम, कोंकणी, मराठी, गुजराती, सिंधी, उर्दू, संस्कृत, कश्मीरी, बोडो, संथाली, मैथिली, डोंगरी और हिंदी। भारत एक बहुभाषी देश है। तो भाषा के विषय में आज हमने जो जानकारी प्राप्त की, आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।